पिछले एपिसोड में वोवल चाट और हमने पिछले हफ़ते वोवल चाट के बारे में पढ़ा था पुरानी इबरानी बाशा में वोवल साट यानी स्वर थे और उनके पास चिन नहीं थे इसे लिखने के लिए और बाद में इन सभी चीजों के लिए चिन दे गए खर लेकिन और यहिं स में पर यह बैसे यह रिखनें गें वे चीजों के लिखने के लिखने आपका है A यहीं सिट्धा यह यहां प्रयों करते थे when I और जैसे आई के लिए वो योद का प्रयोग करते थे और उसके लिए वे वाव का प्रयोग करते और इसलिए मैंने कहा कि इन तीनों विंजन पर आदारित और उन्होंने इसे तीन समू में बांटा है सबसे पहले एक लाइक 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 उन्होंने e और i दोनो वावल को इकटे कियें and also और फिर in u class और u समुव में they brought उन्होंने the वावल पॉइंटिंगे और जो ओ और u का जो वावल पॉइंटिंगे उसे so they kept in that in these classes तो उन्होंने इसे इन ही वर्गों में रखा okay well today तो आएए देखेंगे, आज हम सीखेंगे, it is Shawa, Shawa के बारे में, we call this one as Shawa, और हम इसे Shawa कहते हैं, okay, what is the sign for Shawa, और Shawa का ये चिन कैसा है, और इसका चिन है, as we write colon in English, और जैसे हम colon लिखते हैं अंग्रेजी बाशा में, और अंग्रेजी में colon, so in the same manner, और उसी तरीके से, we write this is the vowel pointing, और ये है इसका स्वर, और इसका अनुवाद कैसा होगा, और इसका अनुवाद है, it is E, ये है E, और ये है चोटी E, okay, so today I want to teach you on this Shawa, तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ ये Shawa के बारे में, you may be thinking that, और आप सोच रहे होंगे, कि ये ऐसा क्यूं, because, क्यूंकि, in this Shawa, और ये Shawa में, we have, हम देखते हैं, the three groups, और इसमें तीन वर्ग और हैं, और ऐसे तो से, या फिर ऐसे कहें, Shawa, sometimes it can be as vocal Shawa, कभी-कभी तर ये बोलने में Shawa है, and the second one, और ये दूसरा है, it is the silent Shawa, और इसमें आवाज नहीं, मौन है, and the third one, और तीसरा है, it is composite, composite यानी संयूग, Shawa, Shawa, so that's the reason, और इसी कारण, today we are going to discuss about the Shawa, और आज हम चर्चा करेंगे Shawa के बारी में, okay, keep in your mind that, तो आप इन बातों को दिमाग में रखे, Shawa is also one of the vowel's point, Shawa भे एक तरह का स्वर ही है, and this vowel point, और ये जो वोवल है, जो स्वर है, and in this, it got of three sounds, और एक ही शब्द में तीन प्रकार का आवाज है, और हम इसे देखते हैं स्वरों के पॉइंट में, so, in that, we see that Shawa has the three vocal, silent and composite Shawa, Shawa में आवाज, फिर मौन, फिर साइउक्त शब्द भी है, और तो से वोगल Shawa, या फिर आवाज हैं, और silent Shawa, या फिर मौन Shawa, और इन बातों को आप अच्छे से समझ लें, तो सबसे पहली बाद जो आप दिमाग में रखें, आवाज वाली Shawa में इस प्रकार, इसमें आवाज निकलती है, इसमें इ का आवाज आता है, इसमें इ उच्चारन है, और मौन Shawa में, और इसमें कोई उच्चारन नहीं, इसका कोई आवाज भी नहीं, इसकी कोई अनुआद भी नहीं, और जे सैंगत शेवा है, और जिस सयंगते शवा हैं वो सयंगते और शवा भी है तो आएए देखेंगे हर एक शवा को उसका अर्थ क्या है तो सबसे पहले यह है आवाज वली शवा और इसका चिन कुछ ऐसा होगा और यह ठीक वैसा ही शवा है जैसे हम लिखते हैं और इसका अनुवाद क्या है यह है ई तो आप इस बात को ध्यान में रखें और आवाज वाली शवा में और शवा जिसमें आवाज निकलती है और इसमें ए का आवाज निकलता है और फिर हमने यह भी सीखा और हमने देखा कि यह अर्ध स्वरों में आता है और इसका मतलब है मैंने कहा और जब आपने वर्गी करन किया था स्वरों को उसमें और यह है अल्प स्वर और फिर दीर्ग स्वर और फिर सैयुक्त शवा और इसमें हमने सीखा था और हमने सीखा और यह जो अल्प स्वर हैं और जो दीर्ग स्वर हैं इनको यह भी कहते हैं वे पूर्ण स्वर हैं तो हमने देखा अल्प स्वर दीर्ग स्वर और इन दोनों को पूर्ण स्वर भी कहते हैं तो आईए देखेंगे दूसरी स्वर जो दूसरा है It is silent Shawa और ये है moun Shawa Silent Shawa means Moun Shawa का मतलर Okay, it is also और ये है B It is also the same sign इसका चिन भी वैसा ही है Okay, as we wrote it for Shawa और जैसे हमने Shawa के लिए लिखा और as we wrote it for vocal Shawa और जैसे हमने आवाज वाली Shawa के लिए लिखा So in the same manner, it is also the two dots as we write in English, colon और ठीक वैसे ही ये दो बिंदू हैं जैसे अंग्रेजी में colon लिखते हैं But, that you need to keep that लेकिन इस बात को ध्यान रखें It is no sound और इसमें आवाज नहीं है और या ये transliteration ये मौन है, इनका अनुआद भी नहीं है There is no sound इसकी आवाज भी नहीं और इसका कोई अनुआद भी नहीं है और ये पूरे silent पूरे मौन है It never begins at the beginning of a word कोई भी शब्द इसे शुरू नहीं होता है और at the beginning of a syllable या फिर किसी भी syllable के शुरू में नहीं लेकिन ये हमेशा अंत में आता है और हमने देखा शवा जिसमें आवाज है और फिर ये मौन शवा और आईए देखेंगे the third one जो तीसरा है वो कौन सा है और एपिसोड के शुरूआत में मैंने कहा था ये है आवाज वाली शवा मौन शवा और ये क्या है और बिलकुल सही ये है सैउंखत शवा और ये है सैउंखत शवा जो सैउंखत शवा है और इसमें भी वो तीनू गुन मौझूत है जो आवाजे जो मौन हैं और सैउंखत और इसी तरीके से और जेसे इसमें दो बिंदू लिखते हैं अंग्रेजी बाशा की कोलन में लेकिन इसमें और यहां पे दो स्वरों का जो चिन हैं वो एक बन जाता है और इसमें दो स्वरों का जो चिन हैं वो एक बन जाता है कह सकते हैं दो वावल पॉइंटिंग का संयुक्त है यह इसका मतलब ऐसा भी कह सकते हैं और संयुक्त शवा के लिए एक और नाम भी है और हम इसे आटेप भी कहते हैं और हम इसे आटेप भी कहते हैं क्यूं? और हम इसे आटेप भी कहते हैं यह संयुक्त शवा यह संयुक्त शवा और यह के वल गट्रल्स में पाये जाते हैं और यह गट्रल्स है क्या? और यह गट्रल्स है क्या? और यहां पर चार ऐसे अक्षर हैं जिसे हम गत्रल कहते हैं अलेफ, यहे अलेफ, आईन, हे, एत ओके जो चार हैं यह गत्रल्स हैं यह जो सायूंक ते शवा है तेक्स अलेफ और यह केवल इसके आदार पर गत्रल्स और वो भी गत्रल्स में और यह हम ऐसे लिखते हैं यहा आटेफ पाटा या आटेफ शेगोल और आटेफ पाटा आटेफ पाटा बाल्स और इसी कारण मैंने कहा था चार्जस में और आटेफ सेगोल तो सायूंक ते शवा है उसका दूसरा नाम, उसका नाम आटेप है, क्योंकि, आटेप पाटा, आटेफ पाटा, आटेफ शेगोल, आटेफ कामिक्स, देखिए, ओके, this is one vowel pointing, और ये एक स्वर का पॉइंटिंग है, और ये दूसरा स्वर है, तो यहां पर हम एक और स्वर भी देखते हैं, और यहां पर हमने देखा, और यहां पर भी हम देखते हैं, और इसलिए मैंने कहा इसमें दो स्वर मौझूद है, तो यहां पर एक स्वर है, यहां पर दूसरी स्वर, और यहां पर एकಈ स्वर, यहां पर दूसरा स्वर. और यहां पर एक स्वर है, यहां पर दूसरा. Okay, so, when we write पाठा, और जब हम पाठा लिखते हैं, यह A है, यह A है, so, in the same manner, इसी तरीके से, अटे पाठा, आटे पाठा, it is A, यह ए, but it is in small A. लेकिन ये है चोटा A क्योंकि हमने सुना था साइउत शवा ये हैं बहुत ही अलप स्वर पॉइंटिंग एक और तरीके से अलप स्वर लॉवल देर्ग स्वर और ये चोटा स्वर और किनको हम बहुत चोटा स्वर कहते हैं कौन-कौन से हैं वो ये हैं ये सायुक्त शवा तो ये आटेफ शेगोल ये तो वही है फिर आटेफ का मिक्ष और ये है ओ और इस तरीके से और इसी कारण हमारे पास आई नहीं है यू नहीं है और इसे लिए इसे हम कहते हैं अर्दस्वर और इन बातों को आप ध्यान रखें वोकल शवा आवाज वाली शवा तीन बातें सायलन शवा माउन शवा तीन बातें और फिर सायुक्त शवा इसमें तीन बातें सायुक्त शवा को हम आटेव कहते हैं और ये दूसरी बात है और इसमें दो स्वरों का मिलन है और तीसरी बात जिसको आप दिमाग में रखें और इसी बात को आप धियान रखें आए शवा को प्रयो करते वक्त किन बातों का धियान रखेंगे और फिर आगे लिखने के लिए शवा का प्रयोक करने के लिए और शवा के लिए जब नोट्स लिखेंगे आप इस बात को धियान रखें चार बातें और इसे हम कहेंगे और ये आवाज वाली शवा होगी और कब ये मौन शवा होगी जो सायंक ते शवा है वो तो समझ गया है और ये केवल गट्रल्स में ही पाये जाते हैं और ये केवल आलेफ में और इन या फिर आईन और हे या फिर हे और एत लेकिन आप देखिए और इसमें जो उल्जन है कि हम इनको कैसे पैचानेंगे कि ये कब मौन होंगे और आवाज कब होगी इसलिए आप चार प्रमुख बातों को अपने दिमाग में रखें सबसे पहले जब कभी भी जब कभी भी व्यनजन आते हैं दो बार लिखा जाता है जब ये दोहराया जाता है तब हम शेवा तब हम शेवा का प्रयोग करते हैं तब हम इन्हें वोकल शेवा यानि आवाज वाली शेवा कहेंगे और या फिर इस इस प्रकार भी कहेंगे जब एक व्यनजन का प्रयोग करते हैं दागेश फोटे के साथ तो दागेश फोटे क्या है दागेश फोटे is a doubling dot in a consonant और जो दागेश फोटे हैं वो doubling dot है एक व्यांजन में तो यहां पर हम दो व्यांजन लिखने के बज़र यहां पर हम केवल एक व्यांजन को लिखेंगे और फिर इसी व्यांजन में एक बिंदू लगाते हैं और जिसको हम दागेश फोटे कहते हैं और फिर आप इस बात को ध्यान रखें कि there is दागेश लेने अंसो और दागेश लेने भी है इसमें और दागेश लेने अकर्स ओनली इन और यह केवल गटता है इन बेगात के पात लेटर्स बेगात के पात अक्षरों में और यह चे हैं और यह कौन-कौन से हैं जिमेल दालेट कहिए मेरे साथ और हमने इसे पहले भी पड़ा है और यह कौन-कौन से हैं यह जो लगातर हमारा कारीकरम देख रहे हैं हम उनसे सवाल कर रहे हैं तो यह कौन-कौन से हैं क्या हम इसे फिर से दोर आएं बेगात के पात अक्षर क्या हैं बेथ जीमेल डालेट काफ पे और ताव इसे बेगात के पात अक्षर क्यों कहते हैं क्योंकि इसमें इसमें दो तरह का उच्चारन है एक तो कटिन उच्चारन है और दूसरा नरम उच्चारन और जो कटिन है जब हम यहां पर बिंदू लगाते हैं इसका नरम उच्चारन जब हम इस वेंजन में बिंदू नहीं लगाते हैं और आएए देखेंगे सबसे पहले जब कभी भी एक डागेश फोटे के साथ वेंजन के शुरुवात होती है दागेश फोटे आ डागेश लेंगर डागेश लेंडुप alarm और उस इस बात को अभी थ्यान रखेंगे Okay, whenever a consonant is after of long vowel, it is known as vocal شवा. So, what are the long vowels? How many are they? Okay, the five only are there. और इसमें केवल पांची हैं. But it got what? लेकिन इसमें क्या हैं? इसमें साथ चिन हैं. और साथ वोवल पॉइंटिंग्स हैं. I believe that you are able to know what are they. और मुझे यकिन है कि आपको पता हैं ये कौन-कौन से हैं? Okay, what are they? ये कौन-कौन से हैं? कामिक्ष, इरेक योद, सरे, सरे, सरे योद, सरे योद, होलम, होलम वाव, होलम वाव, सुरेक. Okay, so these are the seven vowel pointings which comes under the long vowel. तो ये हैं दीर्ग स्वर में आने वाले साथ vowel pointings. Now, so whenever a consonant is begin with a short vowel, एक विंजन के शुरुवात अल्प स्वर से हो, then, it is known as फिर, इसको हम कहते हैं as the silent shava. और ये है मौन शवा. It's known as the silent shava. इसको हम कहते हैं मौन शवा. Okay, the simple way to keep in your mind. और इसे याद रखने के लिए Whenever a consonant is after of long vowel, जब एक दीर्ग स्वर के बाद विंजन हो, then, it is known as the vocal shava. तब हम इसे आवाज वाली shava कहेंगे. और when the letter is begin with the short vowel, या फिर अक्षर के शुरुआत होते हैं अल्प स्वर से. By the way, what are the short vowels? और ये अल्प स्वर हैं क्या? ये कौन कौन से हैं? और कितने हैं ये? और कुल मिलाकर पांच हैं. पाटा, हीरेक, कीबुस, सेगोल, and कामेक्स अटूफ. So, these are the five, are coming under the short vowels. तो ये पांच हैं अल्प स्वरों में. Okay, so now the third thing that you have to keep in your mind, तो तीसरी बात जो आप दिमाग में रखेंगे, as when we learn in the vocal shewa, आवाज वाली shewa में जैसे देखा, there we have learned that, वहां पर हमने देखा, is that, और वह है, whenever the word is beginning with shewa, और जब कभी भी शुरुवात होता है shewa के साथ, then it is known as, तब हम इसको, vocal shewa, हम में से vocal shewa कहेंगे, इसका मतलब क्या है, when, ever, a word, is beginning, beginning, with, a, shewa, it is, known as, जब ही एक शब्द के शुरुवात, शुरुवा के साथ हो, तब हम इसे, आवाज वाली शुवा कहेंगे, at the beginning of a word, और अक्षर के शुरुव में, or at the beginning of a syllable, या फिर एक सिल्बल के शुरुवात में, it is known as, और इसको हम कहेंगे, as the vocal shewa, आवाज वाली शुवा, okay, now the fourth one, तो आएए देखेंगे चौथी बात, that you need to keep in your mind that, जो आप अपने दिमाग में रखेंगे, whenever, a word, begins, with, two shawas, जब कभी भी किशे शुरुवात होता है, दो shawas, then, one will be silent, तब एक मौन होगा, and another will be the vocal shawas, और दूसरी आवाज वाली shawas, let me tell you the example, एक उदाहरन देखेंगे, एक उदाहरन देखेंगे, और उदाहरन है, just I am writing like this, okay, just an example, एक उदाहरन, to say, so when this, the word is beginning with the two shawas, जब किसी अक्षर की शुरुवात होता है, दो shawas से, so that time, तो उस समय, the first one, जो पहला है, will be known as, उसको हम कहेंगे, as a silent, मौन वाले shawas, and the, और फिर, the second one, जो दूसरा है, is known as the, उसे हम कहेंगे, as the vocal shawas, आवाज वाली shawas, it means that, इसका मतलर, when you are transliterating here, जब इसको आप अनुवाद करेंगे, so there is no any sound, तो यहां पर इसका कोई आवाज नहीं, and when we are transliterating here, लेकिन जब इसका अनुवाद करेंगे, it produces the sound, तो यहां पर इसका आवाज होती है, कि जब भी आप शवा का प्रयोग करेंगे, that, the four things that you are keeping in your mind, यह चार बातें आप अपने दिमाग में रखेंगे, ता कि आप अंतर कर सकें, आवाज वाली और मौन शवा में, तो आप जान गे होती हैंगे, क्योंकि यह केवल गटरल्स में पाए जाते हैं, लेकिन इस बात को और भी अच्छे से ध्यान करने के लिए, और यह आवाज वाली और मौन शवा में, सबसे पहले, जब भी वेंजन दो बार आते हैं या दागेश फोटे हो, तब हम इसे आवाज वाली शवा कहेंगे, और दूसरी बात, जब कभी भी, एक वेंजन आता है देर्ग स्वर के बाद, तब हम इसे वाज वाली शवा कहेंगे, जब शुरू होते हैं अल्प स्वर के साथ, तब इसे हम मौन कहते हैं, और तीसरी बात, तो हमेशा वोकल शवा, और जो आवाज वाली शवा है, इसकी शुरुआत होते हैं एक शब्द के साथ, या सिलिबल के साथ, और जो चौती बात है, जब कभी भी, एक ही शब्द में जब दो शवा का प्रियो करते हैं, और एक ही शब्द में, तब, जो पहला वाला है, वो मौन शवा होगा, और दूसरी वाली, और वो होगा, आवाज वाली शवा, तो मुझे यकीन है, आप बात बात हैं, बिलकुल शवा को समझ गए होंगे, और इसी के साथ, आप जब भी भी पढ़ने के लिए कोशिश करेंगे, आपको यह आसानी होगी, जब भी आप बाइबल को पढ़ेंगे और समझेंगे, तो मेरे प्यारे दर्शकों, तब तक के लिए, तो आप इन नोट्स को अच्छे से पढ़ लें, और फिर समझ भी लें, और परमेश्वर आप सबों को आशिश दें, परमेश्वर का शांती आपके साथ हो, शालूम, शालूम. कर दो आपके साथ हो,